सल्मान खान के फैंस के लिए हासिर है उनके तीन साल का प्लान जहां ईद में सल्मान दिखेंगे ट्यूब लाइट फिल्म में वही इस बार वो क्रिस्मिस में भी आएंगे नजर टाइगर जिन्दा है फिल्म में टाइगर जिन्दा है फिल्म 2012 में रिलीस हुई एक था टाइगर की सीक्वल फिल्म है यानि 2017 में डबल धमाका इतना ही नहीं साल 2018 के लिए भी उन्होंने रेमो डिसूसा की मुवी के लिए हामी भर दी है रेमो की मुवी में सल्मान दिखेंगे 13 साल की लड़की के पापा के रूप में साथ ही अभी सल्मान अतुल और अल्वीरा अगनिहोतरी के रूमांटिक फिल्म में काम कर रहे है जो डिसेंबर 2018 में रिलीस होने की आश्चंका है इतने बिजी स्केट्यूल के बाद उन्हें वक्त निकालना है अपने भाई सुहेल खान की मुवी शेर खान के लिए जहां एप के बाद एक प्रोजेक्ट है सल्मान के पास वही वो दबंग ठी करने के लिए वक्त ढून रहे है इतना बिजी स्केट्यूल शायद यही रास है सल्मान खान की फुर्ती का लगता है कि सल्मान सबसे बिजी आक्टर्स हैं बॉलिवुड के क्या आप भी यही सोचते है